आप तब तक शानदार इंग्लिश नहीं बोल सकते जब तक कि आप ये ना जान लें कि हैव के साथ कब हमें बोलना चाहिए noun और have के साथ कब हमें बोलना चाहिए infinitive. Have has के साथ कब हमें बोलना चाहिए वर्ब इन थर्ड फॉर्म और have has के साथ कब हमें बोलना चाहिए been plus ING form. Have has के साथ कब हमें बोलना चाहिए बीन प्लस थर्ड फॉर्म। अगर आप इन सभी स्ट्रक्चर्स के बारे में नहीं जानते तो अच्छी इंग्लिश तो दूर की बात है, आप टूटी फूटी इंग्लिश भी नहीं बोल सकते। तो आइए सीखें ये सभी स्ट्रक्चर्स और जाने किस सिचुएशन में आप इनका इस्तेमाल करेंगे, यानी ऐसी क्या हालात बनेगी कि आप इनका इस्तेमाल करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले सीखें have has के साथ noun का इस्तेमाल कब करना है। Have has के साथ हम एक noun का इस्तेमाल तब करते हैं जब हमें इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां हम कहते हैं मेरे पास कुछ है या किसी के पास कुछ है। जैसे मेरे पास एक मोबाइल है, आपके पास पैसा है, उसके पास एक लैपटॉप है, मेरे पास एक कार है, मेरे पास एक दोस्त है। तो इस तरह के सेंटेंस है जहां आप कहते हैं मेरे पास कुछ है या किसी के पास कुछ है, तो वहां पर हम have has के साथ एक noun का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ आपको जानना जरूरी है कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ आप बोलेंगे हैज, यानी हर वो सब्जेक्ट जो एक वचन हो आप उसके साथ बोलेंगे हैज, और सभी प्लूरल सब्जेक्ट प्लस आई के साथ आप बोलेंगे have, यानी अगर आपका सब्जेक्ट बहुवचन हो या आई हो तो आप उसके साथ बोलेंगे have. आइए कुछ एग्जांपल्स देखें ताकि आप इस बात को आसानी से समझ सकें। मेरे पास एक कलम है, I have a pen. आपके पास पैसा है, you have money. उन लोगों के पास टाइम है, they have time. उसके पास एक लैपटॉप है, he has a laptop. उसके पास एक कार है, she has a car. मेरे पास एक दोस्त है, I have a friend. ठीक इसी बात को अगर पास्ट में बोलना हो कि मेरे पास कुछ था, आपके पास था, उसके पास था, उन लोगों के पास था, तो आप have या has की जगह पर हैड का इस्तेमाल करेंगे। जैसे मेरे पास पैसा था, I had money. आपके पास टाइम था, you had time. उन लोगों के पास नौकरी थी, they had jobs. मेरे पास एक यूट्यूब चैनल था, I had a YouTube channel. तो यहाँ पहला कंसेप्ट खत्म हुआ कि जब आपको इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां आपको बताना हो कि किसी के पास कुछ है, तो वहां पर आप have has के बाद बोलेंगे एक noun. अगर बात हम दूसरे स्ट्रक्चर की करें जहां लिखा है have या has plus infinitive, यानी टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो इस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां हम कहते हैं कि किसी को कुछ करना है यानी मुझे कोई काम करना है, उस काम को मैंने अभी किया नहीं है, अभी करना है, या आपको कुछ करना है, उन लोगों को कुछ करना है, या उसे कुछ करना है। गौर करने वाली बात यह है कि इस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें यह बताना हो कि कोई काम मैं खुशी से नहीं कर रहा, बल्कि उस काम को करना मेरी मजबूरी है या उस काम को करने के लिए मैं मजबूर हूँ, तो वहां पर हम have has के बाद infinitive का इस्तेमाल करके अपने सेंटेंस को बोलते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मुझे दवा खाना है या मुझे दवा खाना पड़ता है, I have to take medicine. यहाँ मैंने इस सेंटेंस में बताया कि मैंने अभी दवा खाया नहीं है, अभी मुझे ये काम करना है, लेकिन ये काम मैं खुशी से नहीं कर रहा, बल्कि इसे करना मेरी मजबूरी है। मुझे जुर्माना भरना है, I have to pay fine. मुझे गोरखपुर जाना है, I have to go to Gorakhpur. मुझे आपको पैसा भेजना है, I have to send you money. मुझे homework करना है, I have to do homework. उन्हें इंतजार करना पड़ता है, they have to wait. आपको ग्रामर सीखना है, you have to learn grammar. इन सभी सेंटेंसेज में हमने सीखा किसी को कुछ करना है, यानी किसी ने कोई काम किया नहीं है, अभी करना है। ठीक यही बात अगर हमें पास्ट में बोलना हो कि किसी को कुछ करना था, तो आप have या has की जगह पर हैड का इस्तेमाल कर लेंगे। जैसे मुझे दवा खाना था, I had to take medicine. मुझे वहां जाना था, I had to go there. आपको इंतजार करना था, you had to wait. उन लोगों को homework करना था, they had to do homework. अगर बात हम तीसरे स्ट्रक्चर की करें कि have या has के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म कब बोला जाता है, तो मैं आपको बता दूं have या has के साथ वर्ब इन थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल आप तब करेंगे जब आपको इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां आप कहते हैं कि मैंने किसी काम को मुकम्मल कर लिया है, यानी कोई इंसान किसी काम को पूरा कर लिया है। जैसे मैंने नाश्ता कर लिया है, मैंने homework कर लिया है, मैंने आपको पैसा भेज दिया है, मैंने आप लोगों को बुला दिया है, वह आ गया है, वह सो गई है, वे लोग लिख लिए हैं। इन सभी सेंटेंसेज में मैंने बताया कोई आदमी किसी काम को मुकम्मल कर लिया है या पूरा कर लिया है, तो इस तरह के सेंटेंस को बोलने के लिए आप बोलेंगे सब्जेक्ट, फिर आप बोलेंगे have या has, फिर आप बोलेंगे वर्ब इन थर्ड फॉर्म। जैसे मैंने दवा खा लिया है, I have taken medicine. मैंने homework कर लिया है, I have done my homework. वह आ गई है, she has come. वह चला गया है, he has gone. मैंने आपको देखा है, I have seen you. मैंने यह चैनल सब्सक्राइब कर दिया है। I have subscribe this channel. मैंने आपका इंतजार किया है। I have waited for you. वह सो गई है। She has slept. बहुत सारे लर्नर ये पूछते हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यानी have has के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म और पास्ट इंडेफिनिट टेंस यानी सब्जेक्ट प्लस वर्ब के सेकेंड फॉर्म में क्या फर्क है। वे अक्सर इन दोनों स्ट्रक्चर को लेकर कंफ्यूज रहते हैं। अगर आप भी इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं तो मैंने इस पर एक खास वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैंने ऊपर आई के सिंबल में दिया है, जिसे आप आसानी से देख सकते हैं। अगर बात हम चौथे स्ट्रक्चर की करें जहां लिखा है have been plus ING form, यानी have been या has been के साथ आप आईएनजी फॉर्म किस कंडीशन में बोलेंगे, वो क्या ऐसा सूरत बनेगी जब आप बोलेंगे। Have been plus ING form का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हमें इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां हमें बताना है कि कोई इंसान बहुत देर से कोई काम कर रहा है, यानी कोई इंसान दो घंटे से कोई काम कर रहा है या दो दिन से कर रहा है या दो महीनों से कर रहा है, दो साल से कर रहा है, बहुत दिनों से कर रहा है। तो जब आपको इस तरह के सेंटेंस बोलना हो जहां आप बताना चाहते हैं कि कोई इंसान एक लंबे समय से कोई काम कर रहा है, तो वहां पर आप इस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल करेंगे, यानी have been के साथ आप बोलेंगे आईएनजी फॉर्म। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मैं सुबह से लिखता रहा हूं, I have been writing since morning. मैं दो घंटों से पढ़ाता रहा हूं, I have been teaching for two hours. मैं कई दिनों से आपका इंतजार करता रहा हूं, I have been waiting for you for many days. मैं 2007 से अंग्रेजी सिखाता रहा हूं, I have been teaching English since 2007. वह दो घंटों से रोती रही है, She has been weeping for two hours. इन सभी सेंटेंसेज में मैंने बताया कोई इंसान लंबे समय से किसी काम को जारी रखा है या वो अभी भी इस काम को कर रहा है। अगर बात हम आखिरी स्ट्रक्चर की करें कि have been plus verb का थर्ड फॉर्म हमें किस हालात में बोलनी चाहिए, किस सिचुएशन में बोलनी चाहिए, तो मैं आपको बता दूं इस स्ट्रक्चर का इस्तेमाल हमें तब करना चाहिए जब हमें बताना हो कोई काम हो गया है, यानी यह स्ट्रक्चर पैसिव वॉइस का है जहां यह बताया जाता है कि कोई काम पूरा हो गया है या कोई काम कर दिया गया है। उस काम को कौन किया यहां पर इसकी जिक्र नहीं होती या सब्जेक्ट मिसिंग रहता है, यानी सब्जेक्ट का फिक्र नहीं किया जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो कमरे को साफ कर दिया गया है, the room has been cleaned. फूलों में पानी डाल दिया गया है, the flowers have been watered. नए पेड़ लगाए जा चुके हैं, new plants have been planted. एक वीडियो अपलोड कर दी गई है, One video has been uploaded. उसे पीटा गया है। He has been beaten. आप लोगों को दावत दी गई है। You have been invited. इस चैनल को लाइक कर दिया गया है। This channel has been liked. इन सभी सेंटेंस में बताया गया किसी काम को पूरा कर दिया गया है या किसी काम को मुकम्मल कर दिया गया है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने बड़े शानदार तरीके से सीखा कि कब हमें बोलना चाहिए have has के साथ noun, कब हमें बोलना चाहिए have has के साथ infinitive, कब हमें बोलना चाहिए have has के साथ वर्ब इन थर्ड फॉर्म, और कब हमें बोलना चाहिए have been के साथ आईएनजी फॉर्म, और कब हमें बोलना चाहिए have been के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। प्रैक्टिस कीजिए क्योंकि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।